A very good morning all of you. This is your tulika means and this is your maths period. Today, I am going to teach you page number 50, a new concept greater than and less than. Greater than means big and less than means small. इसमें हम लोग एक एरो का यूज़ करते हैं. See, I am Mr. Hungry Crocodile. I will eat greater number of toffees. दोनों साइड टॉफी से एक साइड ज्यादा है और एक साइड कम है. तो Hungry Crocodile बोलता है कि जिधर ज़्यादा टॉफी है, उधर के टॉफी को मैं खाऊंगा. तो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन से साइड ज्यादा है और कौन से साइड कम है? येस, जब हम लोग टॉफी को काउंट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि कौन से साइड ज्यादा टॉफी है. तो लेट्स काउंट वान, टू, थ्री, फोर देरार फोर टॉफी इन दिस साइड एंड वान, टू, देरार टू टॉफी इन दिस साइड तो फोर टॉफी जिधर है, उसकी संख्या अधिक है. इसलिए जिधर फोर टॉफी जे वो ग्रेटर देन हो गया और जिधर टू टॉफी जे वो लेस देन हो गया. तो हमेशा लेस देन की तरफ मुरा हुआ वाला साइड होगा और जिधर ज्यादा टॉफी है, उधर खुला हुआ साइड होगा. means arrow का जो खुला हुआ साइड है वो अधिक टॉफी की तरफ होगा so we may say 4 is greater than 2 तो 4 की तरफ खुला हुआ भाग होगा और 2 की तरफ बंद वाला हिस्सा होगा okay now see I am still hungry I will not eat less number of toffees यहां पर भी एक साइड कम टॉफी है और एक साइड अधिक टॉफी है तो वो हंगरी क्रोकोडाइल कम टॉफी को नहीं खाना चाता है जिधर जादा टॉफी है उसको खाना चाता है तो इसका खुला हुआ मो अधिक टॉफी के तरफ होगा so there are one toffees in this side and five toffees in this side so we may say one is less than five एक पांच से कम है तो one के तरफ बंद हिस्सा होगा और five के तरफ खुला हुआ हिस्सा होगा that's all for today thank you